Hello students और friends, good morning to all of you. मैं sunil Kumar Prajapati, आप लोगों का Adarsh classes में स्वागत है। ठीक है, हम लोग C B S E board maths class tenth का रिवीजन कर रहे हैं। अभी तक हम लोगों ने पांच चैप्टर्स रिवीजन कर लिए हैं। आज हम सिक्स चैप्टर सिमिलर ट्रायंगल्स यानी कि सिमिलरिटी ट्रायंगल्स का जो रूल है उसको आज हम बताने जा रहे हैं चैप्टर सिक्स में। ठीक है, और अभी तक हम लोगों ने पांच चैप्टर किए हैं। ठीक है, जिस तरह आप लोगों ने हमारे उस वीडियो को जितना प्यार दिया, हम चाहते हैं कि आप आगे भी इसी तरह हमारे वीडियो को प्यार देते रहें। ठीक है, जब भी आप वीडियो को देखते हैं तो आप उसको लाइक ज़रूर करें। ठीक है, साथ में आप अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और सब्सक्राइब चैनल को कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, तो अभी हम लोग जो है चैप्टर सिक्स सिमिलर ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, आपने क्लास नाइन में ट्रायंगल्स का ही एक चैप्टर पढ़ा था, कंग्रुएंट्स। कंग्रुएंट्स में क्या था? कंग्रुएंट्स को हिंदी में बोला जाता है सर्वांश सर्वांशम। ठीक है, सर्वांशम का मतलब होता है एक दो ऐसे फिगर जिसके सम अंग, अंग मतलब पार्ट्स, ठीक है, अंग मतलब पार्ट्स, जिसके सब पार्ट्स आपस में इक्वल हो। सर्वांग, सर्वांग मतलब इसके सब अंग एक दूसरे की इक्वल हो, उसको सर्वांशम मतलब कॉन्ग्रुएंट्स बोला जाता है। और सिमिलर ट्रायंगल्स किसको बोलते हैं? सिमिलर ट्रायंगल्स उनको बोला जाता है जो एक जैसा दिखता है, सिमिलर, समरूप जिसको बोलते हैं। समरूप मतलब एक जैसे दिखने वाली चीजें वो सिमिलर कहलाती हैं। एक जैसे दिखने वाली चीजें, जैसे आपने देखा होगा रियलिटी में अगर आप ताजमहल को देखो और उसका फोटो ताजमहल का देखो, या फिर उसका एक छोटा सा बना हुआ जो बिकता है मार्केट में उसको देखो, दोनों एक जैसे दिखते हैं, तो उनको हम सिमिलर बोल सकते हैं। ठीक है, जैसे मान के चलिए अगर हम यहाँ पर बनाना चाहें एक बड़ा सा सर्कल, ठीक है, और एक छोटा सा सर्कल, तो काफी हद तक दोनों एक ही जैसा दिख रहा है, लेकिन इनके साइज में क्या है, डिफरेंसेस है, एक बड़ा है और एक छोटा है। क्योंकि दोनों एक जैसा दिख रहा है इसलिए हम इसको सिमिलर बोलेंगे, कॉन्ग्रुएंट्स नहीं बोलेंगे। कॉन्ग्रुएंट्स इसलिए नहीं बोलेंगे क्योंकि इन दोनों का रेडियस में डिफरेंस है, इसका रेडियस बड़ा है और इसका रेडियस छोटा है, यानी इसके इसके हर एक अंग इक्वल नहीं है, इनकी इसका हर एक पार्ट इक्वल नहीं है, तभी कॉन्ग्रुएंट नहीं कहलाएगा। सिमिलर का इसलिए सिमिलर कहला रहा है क्योंकि एक जैसा दिख रहा है। अगर हम ट्रायंगल के बारे में बात करें तो देखिए, अगर हमने सपोज एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाया है ऐसे, ठीक है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, हमने एक राइट एंगल ट्रायंगल और बना दिया, ये राइट एंगल ट्रायंगल। तो ये दो राइट एंगल ट्रायंगल देखने में तो एक जैसे हैं, ठीक है, देखने में तो एक जैसे हैं, लेकिन इनका साइजेस साइज में क्या है, डिफरेंसेस है। तो साइज में जब डिफरेंसेस है तो इसको हम बोलेंगे कि दिख तो एक जैसा रहा है, दिख तो एक जैसा रहा है, लेकिन दोनों का साइज इक्वल नहीं है। तो साइज में जब डिफरेंस है तो इनको बोलते हैं सिमिलर, क्योंकि एक जैसे दिख रहे हैं ये, इनका साइज में डिफरेंस है, इसको हम कॉन्ग्रुएंट्स नहीं बोल सकते। कॉन्ग्रुएंट्स का मतलब होता है जिसके कोरस्पॉन्डिंग पार्ट एक दूसरे के इक्वल हो। तो ये लेंथ इसके कहीं भी बराबर नहीं है, ये लेंथ इसके कहीं भी बराबर नहीं है, ये लेंथ भी इसके बराबर नहीं है, तो ये सिर्फ सिमिलर कहलाएंगे, कॉन्ग्रुएंट्स नहीं कहलाएंगे। तो कॉन्ग्रुएंट्स तो आप क्लास नाइन में पढ़ चुके हो, हम लोग सिमिलर ट्रायंगल्स के बारे में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सिमिलर ट्रायंगल्स में आपके लिए कुछ कुछ थ्योरम्स थी, कुछ कुछ कंडीशंस थी, ठीक है। तो उन थ्योरम्स को क्योंकि हम रिवीजन कर रहे हैं तो थ्योरम्स का प्रूफ नहीं बताएंगे। अगर आपको प्रूफ चाहिए, जिन जिन बच्चों को लगता है कि मुझे प्रूफ जानना है तो कमेंट में लिखें, ठीक है। हम प्रूफ हंड्रेड परसेंट इसका करवाएंगे, क्योंकि प्रूफ कराने से क्वेश्चंस जो है, जो वीडियो है बहुत लंबा हो जाएगा। तो आप ऑलरेडी इसका प्रूफ जानते हैं, सिर्फ हम उसका रिवीजन करवाएंगे, ठीक है। और आपको बता देते हैं कि आप जो एग्जाम देने जा रहे हैं बोर्ड एग्जाम अभी फरवरी में, उसमें क्वेश्चंस चैप्टर सिक्स से तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है, लेकिन थ्योरम्स भी पूछता है। कोई थ्योरम्स पूछ देगा, सात या आठ थ्योरम्स हैं आपके चैप्टर सिक्स में, उसमें से किसी एक थ्योरम को पूछ देगा जरूर, तो जरूर हंड्रेड परसेंट पूछेगा, उस थ्योरम का सॉल्व आपको करना होगा उसमें। और जो थ्योरम है उसका स्टेटमेंट चेंज करके लिखा रहता है, एज it statement नहीं लिखा जाता, जैसा कि आपका एन सी ई आर टी में दिया हुआ है उस स्टेटमेंट को थोड़ा सा चेंज कर दिया जाता है और चीज वही रहती है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, नहीं सॉल्व कर पाते हैं, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं क्या है सबसे पहला थ्योरम। ये बोल रहा है if a line is drawn parallel to one side of a triangle, कोई एक लाइन हमने ड्रॉ की ट्रायंगल की किसी दूसरी साइड के पैरेलल, ठीक है, to intersect the other two sides in distinct points. और जो लाइन हमने पैरेलल ड्रॉ की है एक लाइन के ट्रायंगल के, वो क्या कर रहा है, ट्रायंगल के दो, दो अलग अलग लाइनों को दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पर डिफरेंट क्या करता है, कट करता है, ठीक है। तो वो क्या करेगा, two sides are divide in the same ratio, दो उन दो साइडों को ये क्या करता है, सेम रेशियो में डिवाइड करता है। जैसे कि देखिए हमने फिगर बनाया, ये ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक है, एक लाइन है डी ई, ये क्या कर रहा है, इसको इंटरसेक्ट करेगा किस पॉइंट पर, डी पर और ई पर। ए बी को डी पर इंटरसेक्ट कर रहा है और ए सी को ई पर इंटरसेक्ट कर रहा है। तो अब ये जो लाइन है, इस लाइन और इस लाइन को सेम रेशियो में डिवाइड करता है, यानी कि A D divided by D B is equal to A E divide A E divided by E C, जैसा कि हमने यहाँ लिखा है।
ठीक है, सेम रेशियो में डिवाइड करता है। इसी थ्योरम को हम लोग थेल्स थ्योरम के नाम से जानते हैं। थ्योरम सिक्स पॉइंट वन जो आपके एन सी ई आर टी में दी हुई है। ठीक है, इस थ्योरम से आप और क्या क्या बातें प्रेडिक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो देखो सबसे पहली बात जैसे कि आपको दिया हुआ है इसमें A D divided by D B is equal to है ना A E divided by E C। ठीक है, ये तो सिंपल हो गया। कभी कभी क्वेश्चंस में इसका रेशियो डिवाइडेड बाय फुल दे देता है, इसका रेशियो डिवाइडेड बाय फुल दे देता है, या फिर फुल डिवाइडेड बाय इसका रेशियो, फुल डिवाइडेड बाय इसका रेशियो। तो कैसे निकालेंगे, इसी में आप दोनों तरफ वन ऐड कर दो तो ये बन जाएगा A D divided by D B plus one और ये बन जाएगा A E divided by E C plus one. दोनों तरफ वन ऐड कर दिए तो ये बन जाएगा A D plus D B है ना डिवाइडेड बाय डी बी और ये बन जाएगा A E divided by E C है ना plus E C divided by E C। ठीक है, इस प्रकार से। और ए डी और बी डी क्या बन जाएगा, ए डी और बी डी बन जाएगा ए बी, तो A B divided by D B, ठीक है, और यहाँ से आ जाएगा A C divided by E C, इस प्रकार से। ठीक है, तो इसी को अगर हम क्रॉस, इसी को अगर हम है ना इनवर्स में लिख दें, यानी कि क्योंकि दोनों तरफ इनवर्स करने पर भी कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इनवर्स में लिखेंगे तो ये बन जाएगा डी बी और नीचे आ जाएगा ए बी और ये बन जाएगा ई सी और नीचे आ जाएगा ए सी। तो इस प्रकार से भी आप क्वेश्चंस को लिख सकते हो। जैसे क्या लिखा हुआ है, D B divided by A B, A फिर A D B divided by A B और E C divided by A C। ठीक है, यहीं पर अगर आप इसका इन्वर्स कर दो तो D B divided by A D is equal to E C divided by A E। ठीक है, इस प्रकार से ही हो जाएगा। अगर इसमें वन ऐड करोगे तो इसमें वन ऐड करोगे तो क्या हो जाएगा, D B divided by A D plus one is equal to E C divided by A E plus one. तो ये बन जाएगा D B plus A D divided by A D और ये बन जाएगा E C plus A E divided by A E, इस प्रकार से। ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका A B divided by A D और ये बन जाएगा आपके पास A C divided by A E। ठीक है, तो ये भी हमको फाइंड आउट हो गया। जो आपको वैल्यू फाइंड आउट करनी है आप बहुत इजी तरीका से वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। इसका इन्वर्स करोगे तो ये आ जाएगा A D divided by A B और ये आ जाएगा A E divided by A C। तो हमने एक इस थ्योरम से देखिए चार और रिजल्ट्स कंक्लूड कर लिए जो आपके क्वेश्चंस में पूछे भी जाते हैं और आपसे फाइंड आउट करने बोल भी दिए जाते हैं कि आप इसको भी फाइंड आउट कीजिए। तो बहुत सिंपल है, सिर्फ आपको थेल्स थ्योरम लगाना है और थेल्स थ्योरम की हेल्प से ये चार रिजल्ट्स आपको मिल जाते हैं। ठीक है, इसी प्रकार से हम आगे के थ्योरम्स को भी कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, तो थ्योरम वन था, अब आगे हम बढ़ते हैं थ्योरम टू पर।
देखिए स्टूडेंट थ्योरम नंबर टू, ठीक है, थ्योरम नंबर वन थेल्स थी, जस्ट उसका इनवर्स थ्योरम है, यानी कि उसके उल्टा थ्योरम है ये। इसमें क्या बोलता है कि if a line divides any two sides of a triangle in the same ratio, ये बोल रहा है अगर कोई लाइन, ठीक है, ट्रायंगल की दो साइड को सेम रेशियो में डिवाइड करता है, then the line is parallel to the third side, तब वो लाइन जो है वो थर्ड साइड के क्या होगी, पैरेलल होगी। जैसे सपोज क्या दिया हुआ है कि if A D divided by D B और A E divided by E C है रेशियो में इक्वल, तो डी ई जो है वो बी सी के पैरेलल होता है, ठीक है। ये थ्योरम है इसका, और ये थ्योरम बहुत सिंपल है, आप इसको बहुत ही सिंपल तरीका से सॉल्व कर सकते हैं, इजीली तरीका से आप बना सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल था, बहुत ही, ये उसकी जस्ट इनवर्स थ्योरम है। ये आपकी जो थेल्स थ्योरम थी जस्ट उसका इनवर्स थ्योरम है। उसमें क्या था कि अगर अगर कोई लाइन पैरेलल है थर्ड साइड के, तो वो जो लाइन दो अदर साइड को इंटरसेक्ट कर रहा होगा डिफरेंट पॉइंट पर, उन दोनों लाइंस का रेशियो आपस में क्या होता है, इक्वल होता है। ये बात आपको थेल्स थ्योरम वन में कही गई है, ठीक है। उसी का जस्ट अपोजिट आपको थ्योरम टू में यहाँ पर बताई गई है, यानी कि आप दोनों तरीकों से याद रख सकते हैं। अगर लाइन थर्ड साइड के पैरेलल है तो उसको दो लाइन को वो सेम रेशियो में डिवाइड करेगा, अगर सेम रेशियो में डिवाइड कर रहा है तो लाइन थर्ड लाइन के क्या होगी, पैरेलल होगी। इस बात को आपको याद रखना है। इस बात को प्रूव कैसे किया जा सकता है सर कि ये इसके पैरेलल है, तो आपको एक समय के लिए मानना पड़ेगा कि मान के चलते हैं कि ये लाइन इसके पैरेलल नहीं है। तो जब इस लाइन इसके पैरेलल नहीं है तो आप यहाँ से क्या करें, एक पॉइंट को ऐसे करके ड्रॉ कर लें। जैसे मान के चलिए आपने एक पॉइंट यहाँ से ड्रॉ किया ये, ठीक है, और इसका नाम दे दिया ई डैश। तो ड्रॉ किया, तो ड्रॉ करने के दौरान आपने क्या बोला कि डी ई डैश जो है वो पैरेलल है बी सी के। डी ई डैश जब बी सी के पैरेलल है तो अकॉर्डिंग टू the है ना थ्योरम वन, यानी थेल्स थ्योरम के अकॉर्डिंग आप क्या लिख सकते हो, मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ, आप इसको बहुत अच्छी तरीके से जो है करें। अगर आपको सब थ्योरम्स का सोल्यूशन जानना है तो आप कमेंट में लिख करके बताएं, तो मैं हंड्रेड परसेंट हर एक थ्योरम का आपको डिटेल में सोल्यूशन बताऊंगा कि कैसे आपको करना है। अभी मैं शॉर्ट में बता रहा हूँ इस थ्योरम को कंक्लूड करने के लिए। तो आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे ए डी, ठीक है ना, आप लिखोगे A D divided by B D और यहाँ से लिखोगे A E dash divided by E dash C. अगर आपने इसको वन माना है और आप इसको क्या मानो टू, ठीक है, तो आप क्या लिख सकते हो, आप यहाँ से लिख सकते हो कि ये चीज देखो ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, यानी कि इसके आर एच एस में दोनों चीजें इक्वल हैं, तो ये इसके क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। तो जब ये इसके इक्वल हो जाएगा तो हम लिख सकते हैं A E divided by E C is equal to A E dash divided by E dash C.
ठीक है, सेम चीज दोनों तरफ वन ऐड करो, इधर भी वन ऐड करो, इधर भी वन ऐड करो। जब वन ऐड करोगे तो आपको मिल जाएगा A E plus E C divided by E C, और इधर मिल जाएगा A E dash plus E dash C divided by E dash C. जब आप इसको जोड़ेंगे तो हमको यहाँ से मिलेगा ए सी और यहाँ से आएगा ई सी और यहाँ से भी आ जाएगा ए सी और यहाँ से आ जाएगा ई डैश सी। तो देखिए ये दो चीज़ें आपस में इक्वल हैं, तो जब ये इक्वल है तो ये दोनों भी आपस में क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, यानी E C is equal to E dash C होना चाहिए। और ये तभी पॉसिबल है, है ना, this is possible only when when E dash is lie on the E. ये कब पॉसिबल है, ये तब पॉसिबल है जब ई डैश लाई करेगा ऑन ई। तो जब ई डैश ई पर लाई करेगा तो हमने डी ई डैश को क्या बोला है, बी सी के पैरेलल। तो जब डी ई डैश को हमने बी सी के पैरेलल बोला है तो डी ई भी बी सी के क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। ठीक है, यही थ्योरम है जिसको आप बहुत अच्छी तरीके से कंक्लूड कर सकते हैं। कितना सिंपल है, बहुत इजी है। थ्योरम्स पूछता है एग्जाम में, आप मोर टू मोर प्रैक्टिस करें थ्योरम्स का। Hundred into hundred percent theorem exam में आती हैं, आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा अगर आपको हंड्रेड मार्क्स उठाने हैं तो। ठीक है, चलिए हम लोग बढ़ते हैं थ्योरम नंबर थ्री की तरफ। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट ही बातें इसमें हम बताएंगे, सब चीज़ सब बातें जो है, बहुत सारी चीज़ें जिसको हम महत्व नहीं देंगे वो दू, दूसरी बात है, लेकिन जो बातें आपको इम्पोर्टेंट होंगी वो सब हम आपको बताएंगे। ठीक है, चलिए तो थ्योरम नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। चलिए आइए देखिए स्टूडेंट थ्योरम नंबर थ्री। तो थ्योरम नंबर थ्री में क्या लिखा हुआ है कि if in two triangles, दो ट्रायंगल्स है हमारे पास, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स are equal. अगर इसके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल है, कॉरस्पॉन्डिंग कहने का मतलब A is equal to D, B is equal to E, C is equal to F। ठीक है, अगर कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हैं, ठीक है, corresponding angles are equal then their corresponding side are in the same ratio. तो उस केस में कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी क्या होगा, सेम होगा, and hence the two triangles are similar. तो ट्रायंगल्स भी आपस में क्या होंगे, सिमिलर होंगे। किस कंडीशन से, ए ए कंडीशन से। ठीक है, तो ए ए की जगह ए भी ए ए भी लिखा जाता है, कहीं कहीं आपको इस ए ए की जगह जो है सिर्फ ए ए भी यूज करता हुआ मिल जाएगा, तो आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आप ए ए वर्ड भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या बोला गया कि angle A is equal to angle D है, angle B is equal to angle E है और angle C is equal to angle F है। अगर ऐसा है तो इनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड क्या बनी, A B divided by D E, A B divided by D E. ठीक है, और यहाँ से क्या बन जाएगा फिर B C divided by E F, और यहाँ से बन जाएगा A C divided by D F। ठीक है, तो इस प्रकार ये ट्रायंगल क्या हो जाता है, सिमिलर हो जाता है। ये जो रूल है ये दिख रहा है सिंबल, ये सिंबल सिमिलर क्या है, इस वर्ड इस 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 तरह हम लोग सिमिलर ट्रायंगल्स को रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात हमको हम आपको ये बताना चाहेंगे कि कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट जो होते हैं वो जरूरी नहीं हो कि ऐसे लिखे हुए हों, ठीक है। जिस तरह यहाँ ए और डी लिख दिया, अगर इसमें लिखता कुछ ऐसे है ना, सपोज दूसरे तरीका से मैं बता रहा हूँ, अगर ये लिखता एंगल ए जो है वो एंगल बी के बराबर है, यानी ए बी ए ई के बराबर है, सॉरी ए जो है वो ई के बराबर है, एंगल ए ई के बराबर है, ठीक है, और एंगल बी जो है वो डी के बराबर है, एंगल बी एंगल बी जो है वो डी के बराबर है, और एंगल सी एंगल सी जो है वो एफ के बराबर है, ठीक है, एंगल सी जो है वो एफ के बराबर है। अगर ऐसा लिख दिया तो अभी आप क्या करोगे कि कौन किसके बराबर है। अब यहाँ से देखो, जब आपको पता चलेगा कि ए जो है वो ए रिलेट कर रहा है किसको, ई को, ए किसको रिलेट कर रहा है, ई को, ठीक है। और यहाँ से अगर हम देखें कि बी, तो बी किसको रिलेट कर रहा है, डी को। अगर हम यहाँ से देखें तो सी, सी किसको रिलेट कर रहा है, एफ को। जब भी आपको कुछ अलग दिखे, यानी ये इसके बराबर ना हो क्या ऐसा कुछ दिखे, तो आप उसको लिख लो इस प्रकार से। जैसे ये इसको रिलेट किया तो आपको नाम लिखना है ट्रायंगल्स का कि कैसे सिमिलर होगा। तो तीन एंगल इक्वल है तो सिमिलर हो ही जाएगा, लेकिन जब हम इसका रेशियो लिखेंगे तो रेशियो हम तब लिखेंगे जब हम इस प्रकार से ट्रायंगल को पुट अप कर लेंगे तब। जैसे कहने का मतलब पहले आप ए बी सी को लिख लीजिए, सपोज हमने ए बी सी लिख दिया सिमिलर। अब हम लिखेंगे कि ए किसको ए किसको लाइक कर रहा है, तो ए कर रहा है ई को, तो हम लिखेंगे ई, पहले ट्रायंगल का सिंबल, फिर लिखेंगे ई। बी किसको, तो बी रिलेट कर रहा है डी को, तो बी के सामने लिखेंगे डी। सी किसको रिलेट कर रहा है, एफ को, तो यहाँ लिखेंगे एफ। इस प्रकार से लिखेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है सिमिलर ट्रायंगल्स में, खास करके जिस साइड के रेशियो को लिखने के लिए। अदरवाइज आप क्वेश्चंस को जानते हुए भी गलती कर देंगे अगर आप उनकी कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट को उनके सामने नहीं पुट कर पाते हैं तो। अब इसका रेशियो अगर इस हिसाब से देखा जाए तो A B divided by E D, और ये हो जाएगा B C divided by D F, और ये हो जाएगा A C divided by E F, इस प्रकार से, ठीक है। तो आप हमेशा कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स को क्या करें, पहले रिलेट करके बिठा लें, फिर एक ट्रायंगल का नाम लिखें, फिर उसके आधार पर, यानी ए ई को रिलेट कर रहा है तो ए के ए के सामने ई, बी रिलेट कर रहा है डी को तो बी के सामने डी, फिर ई सी रिलेट कर रहा है एफ को तो एफ। यहाँ से ए बी उठाया, यहाँ से ई डी, यहाँ से बी सी उठाया, यहाँ से डी एफ, यहाँ से ए सी उठाया तो यहाँ से ए एफ। इस प्रकार से आपको साइड्स को उठाना है और उनके नाम को लिखना है, अदरवाइज आपका आंसर जानते हुए भी आप गलती करके आ जाएंगे, ठीक है। तो आप जब भी इस प्रकार के क्वेश्चंस को बनाएं तो उनको नाम को जो है बहुत अच्छी तरीका से रिलेट करें। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होता है सिमिलर ट्रायंगल्स में। कॉन्ग्रुएंट्स में भी बातों को ध्यान में दिया जाता है, लेकिन उसमें आपको अगर नाम इधर उधर लिख देगा तो गलती नहीं होगा। इसमें गलती इसलिए हो जाता है क्योंकि आपको साइड का रेशियो पुट करके आंसर फाइंड आउट करने होता है। तो साइड का रेशियो अगर आप साइड ही ठीक से नहीं पुट कर पाएंगे तो साइड का रेशियो आपका आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं next theorem, theorem number four. चलिए आइए स्टूडेंट क्वेश्चन या थ्योरम नंबर फोर हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो देखिए इस थ्योरम में क्या लिखा हुआ है कि if one angle of a triangle is equal to the one angle of the other triangle, यानी कि किसी दो ट्रायंगल्स का वन एंगल अगर आपस में इक्वल है and the side including these angle, यानी कि उस एंगल को बनाने में जो साइड इंक्लूड्स हैं उनका रेशियो, ठीक है, अगर सेम है, है ना, are in proportional, यानी कि उनका रेशियो अगर सेम है तो then the two triangles are similar, तो उस केस में ट्रायंगल सिमिलर होगा। जैसे सपोज मान के चलिए हमने एक ट्रायंगल बनाया है, ठीक, इसमें लिखा हुआ है A D A B divided by D E और A C divided by D F। देखिए A B divided by D E, ठीक है, और A C divided by D F, A C divided by D F। तो इस साइड और इस साइड में इंक्लूड एंगल क्या हो गया ए, इस साइड और इस साइड में इंक्लूड एंगल क्या हो गया डी, तो एंगल ए इक्वल टू क्या है डी, तो angle A equal to D है, तो उस केस में ए बी सी और डी ई एफ ये आपस में क्या है, सिमिलर है। आप देख सकते हैं कि ए बी के कोरस्पॉन्डिंग क्या है डी ई, तो ए बी के कोरस्पॉन्डिंग डी ई, ठीक है, देखो ये ए बी का कोरस्पॉन्डिंग डी ई और यहाँ पर लिखा हुआ है ए सी, तो ए सी का कोरस्पॉन्डिंग यहाँ पर कौन हो गया डी एफ, ठीक है, और बीच में एंगल कौन सा बढ़ रहा है, तो बीच में एंगल बढ़ रहा है ए और डी, तो एंगल ए और डी अभी आपस में क्या है, इक्वल है। अगर मान के चलिए आपका एंगल ये इक्वल है, सपोज एंगल ये इसके इक्वल है और आपने रेशियो इसका और इसका लिख के रखा है, तब ये गलत हो जाएगा, तब ये गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने लिखा है कि angle C is equal to angle F है और आपने लिखा है A B divided by D E is equal to A C divided by D F, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। आपको स्टेटमेंट में एंगल कौन सा देना है, वही एंगल देना है जो साइड के रेशियो के बीच में, यानी कि उन रेशियो को साइड का जो इंक्लूडेड एंगल है उस एंगल को आपको इक्वल दिखाना है। अदरवाइज ये स्टेटमेंट जो पढ़ रहे हैं आप पढ़ रहे हैं, यानी कि इस थ्योरम का जब आप यूज करेंगे दो ट्रायंगल्स को सिमिलर दिखाने के लिए, तो उस केस में आप गलत हो जाएंगे, ठीक है। तो जब भी आप इस थ्योरम का यूज करेंगे तो आप इस बात को याद रखें कि जो दो ट्रायंगल, जो दो साइड्स का रेशियो आपस में इक्वल है, उन दोनों साइड्स का इंक्लूडिंग एंगल आपस में क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, अदरवाइज ये गलत हो जाता है, ठीक है। तो आइए नेक्स्ट थ्योरम की तरफ बढ़ते हैं, थ्योरम नंबर फाइव यानी कि एरिया थ्योरम की तरफ हम लोग मूव करते हैं। Theorem number five, ठीक है, थ्योरम नंबर फाइव क्या बोलता है कि area, the ratio of the area of two similar triangles, यानी कि दो ट्रायंगल हैं जो ऑलरेडी सिमिलर हैं, उनकी एरियाज का ratio is equal to the square of the ratio of the corresponding side. उनकी कोरस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो का स्क्वायर के क्या होगा, इक्वल होगा। तो सिमिलर ट्रायंगल की एरिया का रेशियो, देखिए ये दो ट्रायंगल्स हैं, ठीक है, ए बी सी और P Q R, A B C और P Q R, these are the two triangles. A M और पी एन ये दो परपेंडिकुलर्स हैं, ए एम परपेंडिकुलर है बी सी पर और पी एन परपेंडिकुलर है क्यू आर पर। तो एरिया ऑफ, तो इस केस में क्या है कि दोनों को थ्योरम, ये जो ट्रायंगल्स हैं ये ट्रायंगल आपस में क्या है, सिमिलर है। जब ट्रायंगल आपस में सिमिलर है तो इसमें बोला गया है कि area of A B C divided by area of P Q R is equal to A B upon P Q का whole square is equal to B C by Q R का whole square is equal to A C by P R का होल स्क्वायर। ठीक है, इस थ्योरम का प्रूफ जो है वो ऑलरेडी हम करवा चुके हैं, और अगर आपको फिर से इसका प्रूफ देखना है तो आप कमेंट में जो है लिख करके बताएं कि आपको प्रूफ देखना है कि नहीं। अगर आप प्रूफ देखना चाहते हैं तो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रूफ जरूर बताएंगे, हंड्रेड परसेंट बताएंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और हम लोग रिवीजन कर रहे हैं, इसलिए इसका थ्योरम का प्रूफ तो हम ऑलरेडी करा चुके हैं। ठीक है, फिर भी अगर आप इसका प्रूफ चाहते हैं तो आप कमेंट में लिख करके बताएं। बहुत इजी है इसका प्रूफ। जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उनका साइड का रेशियो आपस में इक्वल होता है, आप जानते हो। तो जैसे हमने परपेंडिकुलर डाला तो ये दो ट्रायंगल भी आपस में क्या हो जाएंगे, सिमिलर, है ना। ए डी एम और पी क्यू एन, ये दो ट्रायंगल भी आपस में सिमिलर हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि बी is equal to हो जाता है क्यू और एम is equal to हो जाता है एन। जब किसी ट्रायंगल के दो एंगल आपस में इक्वल होते हैं तो ट्रायंगल भी सिमिलर हो जाता है। तो जब ये सिमिलर हो जाएगा तो इसका साइड का रेशियो भी इक्वल हो जाता है। A B divided by A B divided by P Q is equal to B M divided by Q N is equal to A M divided by P N, A M divided by P N. तो यहाँ से जब हम लोग ट्रायंगल एरिया का रेशियो निकालते हैं, ठीक है, तो आप जानते हो साइड एरिया का मतलब क्या होता है, one by two B multiply H. तो वन बाई टू क्या हो जाएगा इसका, अगर हम इस ट्रायंगल का एरिया निकालें ए बी सी का, तो ए बी सी का एरिया क्या आ जाएगा, ए बी सी का एरिया आ जाएगा one by two A M multiply B C, one by two P N multiply Q R. तो यहाँ पर आएगा आपका A M by P N और यहाँ से आएगा आपका B C by Q R. और आप जानते हैं B C by Q R जो है वो A M by P N के बराबर होगा, और A M by P N, क्योंकि ये दो ट्रायंगल जब सिमिलर हो जाएंगे तो A B by P Q के बराबर होगा, तो वहाँ से A B by P Q और A B by P Q B C बटे क्यू आर के बराबर होता है, तो वहाँ से आपको बी सी बटे क्यू आर मिल जाएगा ए बी ए एम बटे पी एन के। तो आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको बी सी बटे क्यू आर का होल स्क्वायर मिल जाएगा। तो कोरस्पॉन्डिंग साइड रेशियो आपका बहुत ईजी हो जाएगा। ठीक है, इसमें बताने लायक बात क्या है वो हम बता दे रहे हैं आपको। ठीक है, देखिए बताने लायक की क्या चीजें हैं। जैसे तो साइड का रेशियो हो गया, ये जो अल्टीट्यूड है इसका भी रेशियो के बराबर होता है, तो किस किस चीज के बराबर हो सकता है वो हम लिख देते हैं। ठीक है, ए बी सी Area of A B C divided by area of triangle P Q R, ठीक है। साइड के रेशियो का तो स्क्वायर होता ही है, साइड जो लिखा हुआ है ए बी बटे है ना पी क्यू का whole square is equal to P C बटे क्यू आर का whole square is equal to A C बटे पी आर का होल स्क्वायर। ये तीन चीजें तो स्क्वायर में होती ही हैं। दूसरी बात जानिए, A M divided by P N, ठीक है, A M divided by P N के होल स्क्वायर के बराबर भी होता है, ठीक है। और एक बात और जानिए, क्या जानिए कि सम ऑफ, ऐसे लिख सकते हो आप पेरीमीटर, ठीक है, perimeter of triangle A B C divided by perimeter of triangle P Q R का होल स्क्वायर के बराबर भी होता है। तो पेरीमीटर ऑफ एबीसी का मतलब क्या हो गया, पेरीमीटर का मतलब हो गया A B plus B C plus A C, ठीक है, डिवाइडेड बाय, ठीक है, A B plus B C, A B plus B C plus A C divided by P Q plus Q R plus P R का होल स्क्वायर के बराबर भी होता है। आपको अगर पेरीमीटर्स दे दे तो आप पेरीमीटर के केस में भी इसका आंसर को निकाल सकते हो, यानी कि इन सब का रेशियो आपस में क्या होता है, इक्वल होता है। कैसे रेशियो इक्वल होता है तो हम बहुत सिंपल सा आपको बता देते हैं, देखिए कैसे। इन सब के स्क्वायर को आप क्या मान लो, के स्क्वायर। हम मानते हैं कि इन सब का जो रेशियो है के स्क्वायर के बराबर, क्योंकि सब बराबर हो तो के स्क्वायर के बराबर लेट कर लो। तो जब के स्क्वायर के बराबर लिखोगे तो आप क्या लिखोगे, ए बी बटे P Q is equal to K, क्योंकि इसमें भी स्क्वायर इसके भी स्क्वायर, ए बी बटे equal to P Q, A B बटे P Q equal to K। तो ए बी की वैल्यू अगर आप निकालोगे तो आपके पास आ जाएगा K P Q, K P Q, A B की जगह क्या आ गया K P Q. Similarly B C equal to क्या निकालोगे, B C equal to निकालोगे के क्यू आर, ठीक है ना। उसी प्रकार से आप A C is equal to क्या निकालोगे, के पी आर, ठीक है, A C equal to K P R और B C is equal to Q P R. आप यहाँ पुट कीजिए, ए बी की जगह पे क्या आएगा के पी क्यू, बी सी की जगह क्या आएगा के क्यू आर और ए सी की जगह क्या आएगा के पी आर। तो के बाहर निकलेगा, स्क्वायर बाहर निकलेगा, ऊपर में आ जाएगा पी क्यू, क्यू आर और पी आर, तो कट जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा के स्क्वायर। तो आंसर जब के स्क्वायर आ जाएगा तो कुल मिलाकर के कि ट्रायंगल के पेरीमीटर्स के रेशियो के बराबर भी एरिया का रेशियो होता है। ये बातें हमने आपको बताई। एक चीज़ और आप दिमाग में रखें कि मीडियंस के स्क्वायर के बराबर भी होता है, ठीक है। सपोज मान के चलिए ये आपने मीडियन ड्रॉ कर लिया, यहाँ से मान के चलिए हमने लिख दिया एस और इसको लिखा है, इसको आप एल लिख लीजिए, एल, और इसको लिख लीजिए आप, ठीक है, टी लिख लेते सपोज। तो ये मीडियन अगर है तो मीडियन के स्क्वायर के बराबर भी होता है, यानी कि A L divided by P T है ना, डिवाइडेड बाय पी टी के मीडियन के स्क्वायर भी के बराबर भी एरिया ऑफ ट्रायंगल्स का रेशियो आपस में बराबर होता है। तो कितनी बातें बताई हमने आपको, एक तो साइड का रेशियो जो आपके बुक में दिया हुआ है, दूसरी बात कि आपका एल्टीट्यूड का रेशियो के बराबर होता है कोरस्पॉन्डिंग, तीसरी नेक्स्ट हमने बताया कि पेरीमीटर का रेशियो निकाल दो, उसका स्क्वायर कर दो, उसके भी बराबर होता है, और मीडियन के स्क्वायर के मीडियन के कोरस्पॉन्डिंग जो मीडियन होता है ट्रायंगल्स का उसके स्क्वायर के बराबर भी होता है। ठीक है, तो ये हमारा हुआ एरिया ऑफ the triangles का सिमिलर सिमिलर ट्रायंगल्स के एरिया का जो थ्योरम था उसका वेरिफिकेशन। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट थ्योरम की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट थ्योरम नेक्स्ट थ्योरम है if a perpendicular is drawn from the vertex of a right angle triangle, right angle triangle के वर्टेक्स से, ठीक है, यानी कि जो राइट एंगल ट्रायंगल का वर्टेक्स होता है जहाँ पर नाइन्टी डिग्री का एंगल बनता है, वहां से अगर हम परपेंडिकुलर डाल रहे हैं to the hypotenuse of the triangle, triangle के हाइपोटेन्यूज अगर देखें ए बी सी एक ट्रायंगल है जिसमें एंगल बी नाइन्टी डिग्री का है, तो बी से परपेंडिकुलर डाला गया उसके हाइपोटेन्यूज ए सी पर एट पॉइंट डी। ठीक है, on both side of the triangle are perpendicular are similar to the whole triangle. तो ये बोल रहा है दोनों ट्रायंगल्स जो होंगे परपेंडिकुलर के साइड के, एक ये ट्रायंगल ये ट्रायंगल, ये पूरे ट्रायंगल के क्या होते हैं आपस में सिमिलर होते हैं और आपस में भी सिमिलर होते हैं, जैसा कि देखिए यहाँ लिखा हुआ भी है in right angle triangle A B C, ये right angle triangle A B C है जिसमें लिखा है कि B D is perpendicular to A C, दिख रहा है B D is perpendicular to A C. तो आप देखिए ए डी बी है ना, A D B A B C के क्या है सिमिलर है, तो बहुत सिंपल है। अगर आप ए डी बी और ए बी सी के बारे में बात करें तो ए कॉमन हो जाएगा और ए डी बी में डी और angle triangle A B C में बी, ये नाइन्टी नाइन्टी डिग्री बना रहा है तो सिमिलर ए ए से सिमिलर हो जाता है। दूसरी बात D B C, D B C, तो डी बी सी और ए बी सी में देखा जाए तो सी और सी दोनों में क्या जाता है कॉमन, इसका डी और इसका बी नाइन्टी हो गया तो दो एंगल इसके इक्वल हो गया तो सिमिलर हो जाता है एंगल एंगल से। तो जब हम इसको और पूरे को सिमिलर दिखाते हैं तो इस ट्रायंगल का ये एंगल और इस ट्रायंगल का ये एंगल आपस में इक्वल हो जाता है। जब हम इसको और पूरे को सिमिलर दिखाते हैं तो इस ट्रायंगल का ये एंगल इसके बराबर हो जाता है, तो आपस में ये दो ट्रायंगल भी सिमिलर हो जाते हैं। कब कि जब ये एंगल इसके बराबर और ये एंगल इसके बराबर होता है। तो देखिए ए डी बी और डी बी सी, तो ए डी बी में यानी कि ये वाला एंगल, ठीक है, ये एंगल जो है इसके बराबर, ए के बराबर कौन सा हो जाता है बी, और यहाँ से देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है बी, तो बी किसके बराबर होता है सी के। तो ये तीनों ट्रायंगल जो है वो आपस में सिमिलर हो जाते हैं बहुत सिंपल तरीका से। और जब ये ट्रायंगल सिमिलर हो जाते हैं तो आपको यहाँ से थ्योरम नजर आती है कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर है ना, हाइपोटेनियस का जो स्क्वायर है वो sum of the other two triangles के स्क्वायर के बराबर आ जाता है। अगर आप यहीं से देखें तो आपको क्या नजर आएगा, यहाँ से पहली बात तो आप यहाँ से देखिए लिखा हुआ है ए बी है ना, आप यहाँ से देखेंगे ए बी डिवाइडेड बाई ये A D, sorry A D है, A D divided by A B, और दूसरा आपको यहाँ लिख लेते हैं इसको, ठीक है, पहले वाले रिजल्ट से लिख लेते हैं कि A D divided by A B, और यहाँ से हो जाएगा D B divided by B C, और हो जाएगा A B divided by A C. तो हम क्या करते हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो जाएगा ए बी का स्क्वायर और ये हो जाएगा A D multiply A C. इसको थ्योरम आप इसको इक्वेशन वन मानिए। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मिलेगा डी बी, यहाँ से मिलेगा डी बी और यहाँ से मिलेगा ए बी, ठीक है, और यहाँ से मिलेगा बी सी, ठीक है, और यहाँ से मिलेगा ए सी, इसको आप ए सी लिख सकते हो, और यहाँ से मिलेगा डी सी, ठीक है, यहाँ से मिलेगा डी सी, ठीक, यहाँ से मिल गया डी सी और यहाँ से क्या मिलेगा डी सी और ए सी, ठीक है। तो इसमें आपके पास कुछ कॉमन दिखा, इसमें कुछ कॉमन नहीं दिखा, ये कैसे हो गया इसको चेक करना होगा, ठीक है। ये लिखा हुआ है D B divided by A B, D B divided by A B, B C divided by B C, B C divided by B C तो नहीं हो सकता, चेक कर लेते हैं। डी बी सी और ए बी सी, अगर हम इस ट्रायंगल के बारे में बात कर रहे हैं और बड़े वाले ट्रायंगल, तो सी सी तो दोनों में कॉमन है, इसका डी बी के बराबर है तो इसका डी बी के बराबर है, यानी कि इस ट्रायंगल का डी बी के बराबर है। तो हम इसको थोड़ा सा सुधार लेते हैं, इसका डी बी के बराबर है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा ए, थोड़ा सा इसको चेंज कर लेते हैं तो ये ए आ जाएगा, ठीक है। तो अब आप इसको देखिए, अब हमारा बैठ जाएगा रिलेशन, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा डी बी, ठीक है। तो आप यहाँ लिख सकते हो ऐसे करके D B divided by A B, ठीक है, और यहाँ से लिखोगे बी सी, है ना, ये आ जाएगा बी सी और यहाँ से आ जाएगा ए सी और यहाँ से आ जाएगा डी सी, ठीक है, और यहाँ से आ जाएगा आपका डी सी और यहाँ से आ जाएगा बी सी। तो आप जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा बी सी का स्क्वायर और ये बन जाएगा A C dot D C, equation two. जब इन दोनों को जोड़ोगे तो ये मिल जाएगा A B square B C square, इन दोनों में ए सी कॉमन है तो ए सी कॉमन निकाल दो, तो A D plus D C को जब आप जोड़ोगे तो ए सी फिर से मिल जाएगा, तो ए सी ए सी मल्टीप्लाई क्या बन जाता है ए सी स्क्वायर। तो देखिए ए सी स्क्वायर आ गया, यानी कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर अदर दो साइड के स्क्वायर के सम के क्या होता है इक्वल होता है, ऐसा इस क्वेश्चन में बोला गया है और बोला जाता है, ठीक है। एक थ्योरम और होता है जिसमें मान के चलिए दिया हुआ रहता है कि दो ट्रायंगल्स हैं जिसके हाइपोटेनियस का स्क्वायर बाकी दो साइड के स्क्वायर के बराबर होता है, तो हाइपोटेनियस स्क्वायर के सामने का जो एंगल है वो नब्बे डिग्री का होगा, ऐसा आपको प्रूव करने के बताना रहता है। तो एक ट्रायंगल आपको मानना पड़ता है राइट एंगल ट्रायंगल जो दिया हुआ रहता है, तो राइट एंगल ट्रायंगल लेट करो और इसके करस्पॉन्डिंग है ना दिया हुआ रहता है उसको आप क्या करो उसके इक्वल दिखा करके जब दोनों ट्रायंगल आपस में कंग्रुएंट हो जाएगा तो एंगल आपका नब्बे डिग्री का हो जाता है, ठीक है।
तो ये हुआ आपका सिमिलर ट्रायंगल्स का एक शॉर्ट रिवीजन, ठीक है। अगर आपको इन सभी थ्योरम्स का सॉल्यूशन देखना है, आप चाहते हैं कि बहुत अच्छी तरीक़ा से डिटेल में आपको पढ़ना है, तो आप कमेंट में जो है लिख करके बताएं। हम कोशिश करेंगे कि आपको पूरा चैप्टर पढ़ा सकें, ठीक है। क्योंकि अभी तो एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ रहा है, तो हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं कि चैप्टर्स का रिवीजन कर सकें, ठीक है। इसके बाद न्यू चैप्टर है सेवन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, उसका रिवीजन करेंगे। फिर एट है ट्रिग्नोमेट्री, फिर हाइट एंड डिस्टेंस, फिर सर्कल, फिर कंसंट्रेशन, फिर area related to the circle, फिर एरिया वॉल्यूम, फिर आ जाता है आपका स्टैटिक्स, फिर आ जाएगा प्रोलिटी। तो ये सभी चैप्टर्स को रिवीजन एक एक करके करना है, क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत ज़्यादा नहीं है। तो विद इन जनवरी के अंदर हम जितने भी चैप्टर्स हैं सबका वीडियो आपको अपलोड कर देंगे। आप एक एक करके जो है सभी चैप्टर्स का रिवीजन कर सकते हैं। और अगर आपको किसी चैप्टर्स में कोई क्वेश्चंस में प्रॉब्लम है या किसी प्रकार के क्वेश्चंस आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट में बताइए, हम कोशिश करेंगे कि आपके हर एक डाउट को क्लियर किया जाए, ठीक है। और इसी तरह हमारे वीडियोस को देखते रहिए और चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और इसी तरह जो है देखते रहिए और अपने चारों तरफ साफ सफाई बना के रखिए। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।